नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम 14 जुलाई 2022 को SSC MTS के जो आपके पहले शिफ्ट का एग्जाम हुआ है उसमें पूछे गए जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो PDF फाइल है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi या KV Guruji dot in के ऊपर मिल जाएगी, वहां से आप इसके PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग भी आने वाले शिफ्ट में SSC MTS का एग्जाम देते हैं और अपने प्रश्नों को मेरे साथ में शेयर करना चाहते हैं तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। आप इस व्हाट्सअप नंबर के ऊपर अपने सारे रियल प्रश्नों को मेरे साथ में शेयर कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। तो पहला प्रश्न पूछा गया कि गुजरात की हजीरा गैस पाइपलाइन निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर गुजरती है? तो ध्यान रखिएगा, अगर हम लोग हजीरा गैस पाइपलाइन की बात करते हैं तो मुख्य रूप से ये आपके तीन राज्यों से गुजरती है। पहला हमारा गुजरात हो गया, उसके बाद में ये मध्य प्रदेश और राजस्थान के बाउंड्री से होकर के जाती है, फिर आपके मध्य प्रदेश में इंटर करती है और फाइनली जाती है ये उत्तर प्रदेश में। हालांकि बाद में इसको दिल्ली और हरियाणा तक बढ़ा दिया गया है। तो ये राज्य हैं जहां से हजीरा गैस पाइपलाइन गुजरती है। इसकी टोटल लंबाई 3474 किलोमीटर है और आपको ये ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश के जगदीशपुर को, जो कि अमेठी में है, उससे ये गुजरात को कनेक्ट करती है। अगला प्रश्न पूछा गया कि फीता कृमि, जिसे आप लोग टेप वार्म भी कहते हैं, ये निम्नलिखित में से किस फाइलम के अंतर्गत आता है? तो ध्यान रखिएगा, अगर हम लोग फीता कृमि की बात करते हैं तो जो आपका प्लेथेलमिंटेस नाम का फाइलम है उससे बिलोंग करता है फीता कृमि। अगला प्रश्न पूछा गया कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में किस खिलाड़ी ने पहलवानी यानी कि रेसलिंग में रजत पदक जीता? तो हमने दो ही रजत पदक जीते थे और आपको पता होना चाहिए, एक दिलाया था मीराबाई चानू ने वेट लिफ्टिंग में और दूसरा हमको दिलाया था रवि कुमार दाहिया ने, और ये आपके भारत के रेसलर हैं। तो रवि कुमार दाहिया और मीराबाई चानू, इन दोनों ने जीता था रजत पदक। वैसे भारत ने टोटल यहाँ पर सात मेडल जीते थे, जिसमें से एक आपका गोल्ड था, दो रजत थे और चार आपके थे सिल्वर मेडल। अगला प्रश्न पूछा गया कि वर्ष 2022 के विधानसभा चुनाव के बाद में पंजाब के नए मुख्यमंत्री कौन बने? तो आपको पता होना चाहिए कि पंजाब में विधानसभा की 117 सीटें हैं और इन 117 में से बानवे सीटें जीती थी आम आदमी पार्टी ने, और उसके बाद में भगवंत मान नए सीएम बने हैं पंजाब राज्य के। इस साल आपके पांच राज्यों में विधानसभा के चुनाव हुए हैं, जहां से सिर्फ एक ही राज्य के सीएम बदले हैं, बाकी अन्य राज्यों के सीएम एज it is रह गए हैं। जैसे कि उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ, उत्तराखंड के पुष्कर सिंह धामी बने, उसके बाद में मणिपुर के एन बीरेन सिंह बने और गोवा के हमारे बने थे प्रमोद सावंत दूसरी बार।
अगला प्रश्न पूछा गया कि द ग्रेट इंडियन नॉवेल नाम की जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? तो ये जो पुस्तक है इसको भी लिखा हुआ है शशि थरूर ने। किसने? शशि थरूर के द्वारा लिखी गई पुस्तकें हैं। और शशि थरूर की जो पुस्तकें हैं वो लगातार आपसे परीक्षाओं में पूछी जा रही हैं, जैसे कि कल ही पूछा गया था कि प्राइड, प्रीज्यूडिस और पंडिटरी, ये आपका पूछा गया। एन ईरा ऑफ डार्कनेस है, व्हाई I am Hindu है, द पैराडॉक्सल पीएम है, पैक्स इंडिका है, द हिंदू वे राइट नाम की पुस्तक भी इन्हीं की है, Kerala God's own country, India the future is now, India Shastra, ये सारी पुस्तकें शशि थरूर के द्वारा लिखी गई है। अगला प्रश्न पूछा गया कि जम्मू कश्मीर में जो हमारी बैगनी क्रांति है, जिसे आप लोग पर्पल रेवोल्यूशन कहते हैं, ये आपके किससे संबंधित है? तो पर्पल रेवोल्यूशन की बात करते हैं तो ये आपके लेवेंडर की खेती से जुड़ी हुई है। लेवेंडर पुष्प आपने देखा होगा जो कि आपके पर्पल कलर का ही होता है, तो उसी की खेती से ये संबंधित है। और वर्ष 2007 में पर्पल रेवोल्यूशन की शुरुआत जम्मू कश्मीर राज्य में किया गया था। अगला प्रश्न पूछा गया कि राजा दंती दुर्ग किस राजवंश से संबंधित हैं? तो आपको ध्यान रखना है कि जो हमारा राष्ट्रकूट राजवंश है उसके संस्थापक राजा दंती दुर्ग ही हैं। इससे पहले भी प्रश्न आ चुका है। और अगर हम लोग इसकी राजधानी की बात करते हैं तो मलखेड़ा या फिर मान्यखेत इसकी राजधानी था। अगला प्रश्न पूछा गया कि जनगणना 2011 के अनुसार प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या क्या कहलाती है? तो सिंपल सा प्रश्न है, इसे हम लोग कहते हैं पॉपुलेशन डेंसिटी या फिर इसे हम लोग जनसंख्या घनत्व के नाम से जानते हैं। आपको ध्यान रखना है कि 2011 की जनगणना के अनुसार हमारे यहाँ पर जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वह 382 व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर है, ये आपको ध्यान ही रखना है। सबसे ज़्यादा डेंसिटी 1106 ये आपके बिहार की है और सबसे कम आपके अरुणाचल प्रदेश की है 17। तो जनसंख्या के ऊपर एक मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, अगर आप चाहें तो उस डिटेल वीडियो को देख सकते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने और कब किया था? तो ये मैंने आपको कल भी बताया था कि ब्रह्म समाज की जो स्थापना है वो हमारे राजा राम मोहन राय जी के द्वारा किया गया था। आपको ये भी ध्यान रखना है कि 20 अगस्त 1828 को कोलकाता में राजा राम मोहन राय जी के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। इसके अलावा जो आत्मीय सभा है इसकी भी स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी और लॉर्ड विलियम बेंटिंक के साथ मिलकर के हमारे देश से सती प्रथा का उन्मूलन भी किया था राजा राम मोहन राय जी ने। अगला प्रश्न पूछा गया कि अंबुबाची का जो मेला है ये आपके किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो आपको पता होना चाहिए कि असम में जो गुवाहाटी शहर है वहां पर आपको देवी कामाख्या का टेम्पल देखने को मिलेगा और उसी देवी कामाख्या के टेम्पल में हर साल अंबुबाची का मेला आयोजित किया जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। असम की बात हुई है तो कई सारे अन्य त्यौहार भी असम में मनाए जाते हैं, जैसे कि मेदम मेफी, उसके बाद में बिहू है, अंबुबाची का मेला हो गया, अली ए लिगोंग है, ये सारे त्यौहार भी असम राज्य में मनाए जाते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि मौसम में जो परिवर्तन है वो किसके कारण होता है? तो ऑप्शन में आपको सूर्य दिया गया था, तो ध्यान रखिएगा जो सन है वो आपके पृथ्वी पर ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है और इसी के कारण आपके मौसम का परिवर्तन होता है। अगर हम लोग अन्य शब्दों में बात करें तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो हमारी पृथ्वी है वो अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। पृथ्वी जो हमारी है वो अपने अक्ष पर भी घूमती है और ये जो हमारी पृथ्वी है ये आपके सूर्य के चारों तरफ चक्कर भी लगाती है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, इसके कारण हमारी पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं। इसके अलावा जो ये सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है, इसके कारण आपको पृथ्वी के ऊपर विभिन्न प्रकार के मौसम देखने को मिलते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि राजा हर्षवर्धन किस वंश का शासक था? तो राजा हर्षवर्धन की अगर हम लोग बात करते हैं तो पुष्यभूति वंश जो हमारा था उसी के शासक थे राजा हर्षवर्धन। आपको ध्यान रखना है कि पुष्यभूति राजवंश जो है इसकी राजधानी आपके थानेश्वर और कन्नौज में रही है। अगला प्रश्न पूछा गया कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब, किसने और कहां पर किया था? तो मतलब इसी से कोई प्रश्न आया था तो मैं आपको तीनों चीजें बता दे रहा हूं। देखिए, मुस्लिम लीग की अगर हम लोग बात करते हैं तो 30 दिसंबर 1906 को बांग्लादेश की वर्तमान राजधानी ढाका में इसकी स्थापना की गई थी। संस्थापकों की बात करते हैं तो आगा खान, ख्वाजा सलीमुल्लाह, हकीम अजमल खान, ये सारे मुस्लिम लीग के संस्थापक रहे थे। अगला प्रश्न पूछा गया बहुत ही लल्लू सा कि राज्य के जो नीति निदेशक तत्व हैं ये आपके कौन से भाग से संबंधित हैं? तो राज्य के नीति निदेशक तत्वों की बात करते हैं, ये आपके भाग 4 से संबंधित हैं। आपको पता होना चाहिए कि संविधान का जो अनुच्छेद 36 से 51 तक के प्रावधान है वो सारे आपको राज्य के नीति निदेशक तत्वों में देखने को मिलेंगे और ये जो प्रावधान है वो हमने आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया हुआ है। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार असम राज्य में जनवरी में मनाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा ये जो हमारा त्यौहार है नाम इसका है माघ बिहू।
या फिर इसे हम लोग बोगाली बिहू के नाम से जानते हैं। तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि असम में जो बिहू त्यौहार है ये आपके तीन समय मनाया जाता है और इस तीनों समय के अलग-अलग नाम हैं। तो ध्यान रखिएगा, जो माघ बिहू या बोगाली बिहू है ये मुख्य रूप से आपके फसल की कटाई से जुड़ा हुआ एक त्यौहार है और ये हर साल माघ महीने यानी कि जनवरी और फरवरी के बीच में मनाया जाता है। तो इस प्रकार से जितने भी प्रश्न मुझको पहले शिफ्ट में मिले थे उन सभी प्रश्नों को मैंने डिस्कस कर लिया है। इसके अलावा अगर कुछ प्रश्न बचे हुए हैं तो वो आप लोग नीचे कमेंट में लिख सकते हैं, जिससे आने वाले शिफ्ट में मैं उन प्रश्नों को शामिल कर लूंगा। कुछ प्रश्न आपके कल छूट गए थे, आइए उन प्रश्नों को भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो कल एक प्रश्न ये पूछा गया था कि 2022 में अप्रैल महीने में जो विधानसभा उपचुनाव हुए थे उसमें पश्चिम बंगाल की वेलीगंज सीट से तृणमूल कांग्रेस के किस प्रत्याशी ने जीत हासिल की थी? तो ध्यान रखिएगा, लोकसभा का उपचुनाव आसनसोल में हुआ था, उसमें शत्रुघ्न सिन्हा जीते थे। लेकिन ये जो विधानसभा उपचुनाव है इसमें बाबुल सुप्रियो रहे थे विजेता। क्या नाम है? बाबुल सुप्रियो इनका नाम है और ये आपके बेलीगंज सीट से विजेता रहे थे। अगला प्रश्न पूछा गया कि अलार मेल वल्ली, इनका संबंध हमारे कौन से क्लासिकल डांस से है? तो अलार मेल वल्ली की अगर हम लोग बात करते हैं ये आपके भरतनाट्यम डांस से संबंधित हैं। इसके अलावा मल्लिका साराभाई, लक्ष्मी विश्वनाथन, रुक्मणी देवी अरुंडेल, सोनल मानसिंह, यामिनी कृष्णमूर्ति, प्रतिभा प्रहलाद, बाला सरस्वती, मीनाक्षी श्रीनिवासन, ये सारे भी हमारे भरतनाट्यम डांस से संबंधित हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि जो आपका पद्दकल नृत्य महोत्सव है ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो पद्दकल समूह के स्मारकों के बारे में भी आपने पढ़ा होगा, जो कि यूनेस्को के हेरिटेज साइट है, और ये जो आपका डांस महोत्सव है ये हमारे कर्नाटक राज्य में मनाया जाता है। इसके अलावा एक प्रश्न पूछा गया कि सिडबी यानी कि small industries development bank of India, जिसकी स्थापना अप्रैल 1990 में हुई थी, जिसका हेडक्वार्टर आपको लखनऊ में देखने को मिलेगा, जिसके वर्तमान अध्यक्ष शिवा एस रमन हैं, इसको किस संस्था के द्वारा रेगुलेट किया जाता है? तो बैंकिंग सेक्टर से जुड़ी हुई एक संस्था है और इसको हमारे देश में रेगुलेट करता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि हमारे देश के जो तीन अन्य फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं, जैसे कि national housing bank, national bank for agriculture and rural development यानी कि नाबार्ड और एग्जिम बैंक, इन सारे बैंक को भी एसबीआई, आरबीआई के द्वारा ही रेगुलेट किया जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि कोशिका विभाजन में जो मियोसिस, मियोसिस होता है इसमें कोशिका आपकी कितने भागों में विभाजित होती है? तो ध्यान रखिएगा, अगर हम लोग मियोसिस की बात करते हैं तो इसमें कोशिका आपके चार भागों में विभाजित होती है, और अगर आपसे मिटोसिस के बारे में पूछा जाए तो इसमें जो हमारी कोशिका है वो दो भागों में विभाजित होती है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि कोशिकांग में यानी कि जो आपके सेल ऑर्गेनेली होते हैं इसमें से कौन पाचन में सहायता करता है? तो ध्यान रखिएगा, अगर हम लोग पाचन की बात करते हैं तो पाचन में हेल्प करता है लाइसोसोम। क्या नाम है? लाइसोसोम आपके पाचन में हेल्प करता है और इसीलिए इसे हम लोग डाइजेस्टिव बैग के नाम से भी जानते हैं। तो इस प्रकार से जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न आपके पूछे गए थे जीके, जीएस और करंट अफेयर से, उन सारे प्रश्नों को मैंने डिस्कस कर लिया है और ये आपकी 100% रियल एनालिसिस है, इसीलिए अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर जरूर करिएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।